तो गाईस हमेशा की तरह आज भी मैं आप लोग के लिए बहुत ही अमेजिन वीडियो लेके आया हूँ आज मैं आप लोग को परवाइट करने वालों Mixed Photo Effect अब यह जो Mixed Photo Effect है इसके अंदर काफी सारे डिफरेंट तरीके के मैं आप लोग को Effect परवाइट करूँगा जिसको आप अपनी फोटो के साथ अपलाई करके अपनी फोटो को बहुत ज़्यादा ब्यूटिफल बना सकते हो ज़्यादा वर्क नहीं है छोटा सा ही वर्क होगा आपको ज़्यादा महत करने जोटनी पड़ेगी जोबी चीज़ में आप लोग को इस वीडियो के अंतर बताने वालों इस चीज़ के थुरू आप अपनी किसी भी टैप की फोटो को काफी सारे बढ़िया लिटीपल इफैट को अब दे सकते हैं लिंग कैसे काम करना होगा क्या ट्रिक हो सकती है कैसे आप मैनुपलेट करोगे या पर कैसे एडिट करोगे इस सारे चीजे में आपको वीडियो में आगी जाके बताने वालों तो फ्लीज वीडियो को सब्स्क्राइब की विए देख सकते हैं किसी भी टाइब के सॉफ़ए को बाय करने के लिए बहुत यादा चीप प्राइज में ग्राफिट रिजानिंग से लिटेड़ अगर आपको किसी भी काटिगरी का वर्क है अगर आप आल्बम रिजानिंग करते हैं या फिर सब्लीमेशन का बिजनस करते हैं मग वगा काम है वीडियो में पास अवीलेबल मिलेंगे कंप्यूटर से लेकिरी के वाटसपर के लिए आप में से कॉंटेट कर सकते हैं आपको स्कीन के ओपर वट्सप का नमबर दिखाए रहा होगा तो क्या सब्सक्राइब करेंगे अपने सब्सक्राइब की तरफ जाए तो आपके लिखा हो रही है यहां होने के बाद हमों चलेंगे अपने एडिटिंग के ऊपर यह सारी फाइल को यूज कर सकते हो फोटोशॉप CS6 या फिसी यूपर कोई वर्जान आप यूज कर सकते हो तो सबसे पहले मैं आपको फोल्टर करने के जा रहा हूँ आपको मैं फाइल कर लिया और यहां पर देख सकते हैं काफी सारी आपको यहां पर कलरफुल दिखाये दे रही होगी यह सारी फाइल में आपको यह सारे एफेक्ट आपको प्रवाइड करों बिल्कुल डिफरेंट मैं हर भा कोशिश करता हूँ कि जब भी मैं आपको प्रवाइड करूं तो यूनिक चीजर प्रवाइड करू तो यह मैं आप लोग के लिए लिए लेके आया ओं नहीं होसं मैं आपको आइंडिक प्रवाइड करें योर्किन करसे वालँ है और 10 के 100 पहले से तो इस ओपन फोटोशॉप में आपकी फोटोशॉप में ओपन हो जाएगी यहां पर दिख सकते हैं जैसे मेरे पास दिखाई देगी इसके बाद चलते हैं इसके लेयर की तरफ में यहां पर काफी सब्सक्राइब करना होगा जैसे आपको यहां डबल क्लिक करेंगे दो सकते आपको मैस जाएगा तो अपके पे क्लीक करेंगे उसके बाद आप आजाएगे इस वाली शीट के ओपर अफोटो को पेश्ट करना है आप फोटो को अपनी फाइल को रखा है उस वाँ को ब्रॉज कर लेता हूं तो मैंने एक अपनी image को डबल क्लिक कर लिया है इस पेज को आगा है मुझे copy paste करने की जोट नहीं पड़ी क्योंकि मैंने place पे click किया था तो यहां पर आपकी image आ जाएगी तो आपके उस control T लगा हो आएगा आप इसको बढ़ा कर सकते हो according to आपकी image तो आपकी image यहां पर यहां पर करने के बाद आपको जाने फाइल के उपर यहां पर जो सेफ लिखा है सेव हो जाएगी जिसकि आप यहां पे दожноकर इसके बार आपको यह वाले पे बंद करने के लिए यहां पे आपको आश को होटन होता है हम कर Τ division ने रहे हैं यह smiled ग्लास का डिजायन है यहां पर आपको जितने भी घ्लास दिख्वैं कंच का तुकड़े दिख्वैंगे सब आपको लड़की का चहरा आपको थोड़ा थोड़ा दिख्वैंगे होगा अब इसको डारी भी निकाल सकता हूं लेकिन अगर मुझे थोड़ा सा मैनिपलेशन अगर करना है तो इसके सेटिंग से बगा रहा है इसको अभी मैं यहां पर ओन आफ करके देखता हूं तो बिल्कुल हलका सा फर्क पड़ रहा है फोटो ब्रैट हो जा रही है अगर मैं इसको बंद कर रहा है तो यहां से आपकी फोटो ही आपकी रिमूव हो जाती है फिक है उसके बास ब्लकुल नहीं हटाना तो आप इसको ओन कर लेंगे उसके बाद नीचे वाला गरूप है इसको अगर आपको आपन करते हैं गिलास वाले को तो तो बहुँ यहां पर आपको एड़ हो रखी है तो यहां पर आपको changes नहीं करने, otherwise आपके डिजाइन में changes हो जाएंगे, तो यह बिल्कुल done हो गया है, तो आपका सारा design ही हट जाता है, और आपके जो image है, image को disable करेंगे, तो कुछ फ़र्क नहीं बड़ेगा, तो यहां पर हम लोग फोटो लगानी है, फोटो लगानी के लिए, अभी हम लोग इस वाली फाइल पर डबल क्लिक करते हैं, और आपके पास यह वाला page खुल गया, इसको बड़ा दिया, उसका सेम प्रोसेस है, और आपके पर आपके प्लिक करने के बाद, यह आपकी जो image है, इसको बंद कर देंगे, तो यहां पर जो मेरी image है, मैं इसको बंद कर देता हूँ, यहां बंद करने के बाद, आपका result यहां पर आच चुका है, बहुत ही amazing और ब design को, आप किसी और design में भी move कर सकते हैं, यहां पर option दिया हुआ है, आपका effect को, अगर आप open करेंगे, यह background आपका 0, इसको आप disable कर दोगे, तो आपका यह background less हो गया, अब आप इस वाल image को उठा के कहीं भी move कर सकते हो, लेकिं move करने से पहले, आपको सारी layer को group करना पड़े कर सकते हो, अगर आप sublimation का design बनाते हो, जैसके mug, t-shirt का, या cushion cover वगारा, तो वहां पर भी आप इसको use कर सकते हो, तो यहां पर जितनी ही फाइले देख रहे हैं, सारी फाइल में work करने का तरिका बिल्कुल ऐसा ही है, किसी किसी में आपके full photo जाएगी, और किसी किसी में आपको ले लेता हूँ, इस वाल इमेज को ले लेता हूँ, इसको मैं इने ड्रैक किया, फोटोशॉप में यहां पर जाके छोड़ देता हूँ, यहां पर आपकी image वो open हो जाएगी, ठीक कुछ रिखा है, इसकी जो layers है, काफी साई layers है, और इसमें दो layer आपकी disable भी आप, इ यहां पर आपको अपने city image डालनी है, यहां पर आपको अपनी कोई भी content की image डालनी है, तो basically यहां पर थोटा सा double exposure वाला effect आने वाला है, तो कैसे करना है, मैं आपको बताता हूँ, यहां पर double click करेंगे, अभी हम लोग double click करते के साथ, okay आएगा, okay पर click करते है, तो आप आज जो मैं move कर रहा हूँ, तो यह line का जो box है, यह जो demo दिया हुआ है, इसी demo के अंदर आपको अपनी picture को add करना होगा, कैसे करना है, simple सा तरीका है, file पर जाएंगे, place पर जाएंगे, अब मैं अपनी कोई भी cutting image को ही use करना, तो मैं पस कावी सारी cutting image रखी हुई है, तो मैंने यह आपर select कर लिया है, ठीक है, इसको मैं थोड़ा सा छोटा करूँगा, ऐसे करके, मुझे यहीं पर रखना है इसको, और थोड़ा सा मेनिस को ऐसे कर दिया, यहां पर रखने के बाद, आप इसको double click कर देंगे, double click करने के बाद, यहां पर पीछे की तरफ में जो black shadow आ रहा है, वो यहां पर है, आप इसको disable कर देना, यह disable कर दिया, अभी आपको नहीं दिखाए दे रहा है, अब इसको save कर सकते हो, save करने के लिए आपको क्या करना होगा, same तरीका ही है, आपको file पर click करना है, save के उपर click करना है, और अब यह वाली आपकी image है, smart object में जाके save हो रही है, उसके बाद हम लोग इस वाले page को बंद कर देंगे, तो यहां से मैं इसको बंद कर देता हूँ, कि बंद कर दिया, बंद करने के बाद आपकी image कुछ ऐसे आगी है, लेकिन यहां पर आपको subject को सर है, वहां पर थोड़ा सा dark shadow आगया है, अपनी image को थोड़ा सा नीचे करो, नीचे कैसे करना है मैं फाइल पर दॉटकाल नापूल को चुट करें तो यहाँ पर मेरी तो पर थीक दिखाई दे रहा है तो आपको फाइनकिते में डालने यहां टबल क्लिक कर लो कर लो इसके बाद के सामने हैं ब्लैक पीस तो अब वाल पर बगार हो गया किसी भी city का हो गया किसी भी country का चलेगा ठीक है तो मैं पास एक डेमो में उसको यूज़ कर लेता हूं तो मैं क्या करूंगा फाइल पर जाओँगा प्लेस पे करूंगा वो कोई सीटी वाल पर पर नहीं था यहां पर रख दिया इसको थोड़ा साव ब के से वोगी फिर आप इस वाली पेज को बंद करतों जो इमेज़ा हों चुकिये मैं इसको बंद करने के बाद आप को डिजाइन वो रेडी है बहुत इमेजिंग यहाँ पर दिखाए दे रहा होगा आप यहां पर देख सकते हैं जो कि बहुत प्यारा दिखाए दे रहा है तो तो इसके लावा जितने विन आपको एफेक्ट दिया है यहां पर आपको थोड़ा सो मैं बताइब यहां पर यहां पर यह बहुत प्यार दिखाई देता है इसमें आपके फुल इमेज जाएगी आपकी जो इमेज हाफ में नॉनमल दिखाई देगी हाव आपकी टेक्स के अंदर दिखाई देगी यहां पर देशक्त फ्रेम ब्लैक अलर्क यहां पर आपके रिबंड के अंदर इमेज आजएगी मुझे सबको बताने की जरूत नहीं है सारे चीज़े इजहां पर आपको लि लाइकन आप जुरूर दबाया जिससे कि मेरे चैनल पर आने वाली वीडियो आप तक भी बिल्कुल सही टैम तो पहुंच सके और आप भी मेरे चैनल से नहीं नहीं चीजे सिर सके नहीं नहीं कंटेंट आप लोगों को मिलते ही रहेंगे तो गैस इस वीडियो को शेर करना बिल्कुल ना भूले अपने वाटसाप के गुरूप में और अगर किसी को भी किसी भी टाइप के सॉफवेर चाहिए तो आप मेरे से कॉंट्राइट कर सकते हैं वीडियो के स्टार्टिंग में आपको नमबर दिया हूथा मैंने वाटसाप क